Hello friends, welcome to my YouTube channel JIO LIFES.
आज इस वीडियो में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करूंगी जो आजकल की लाइफस्टाइल में एक कॉमन समस्या सी हो गई है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ hypertension के बारे में। hypertension या उच्च रक्तचाप देखा जाए तो एक सामान्य स्वास्थ्य समस्या है जो आधुनिक जीवन शैली, अनियमित खानपान और तनाव के कारण बढ़ती जा रही है। कभी-कभी यह समस्या इतनी गंभीर हो सकती है कि और कई अन्य समस्याओं का कारण बन सकती है। सबसे पहले हम समझते हैं कि hypertension होता क्या है। संक्षेप में समझे तो hypertension या उच्च रक्तचाप एक ऐसी स्थिति है जब व्यक्ति के रक्तचाप का स्तर सामान्य से अधिक हो जाता है। यह अक्सर बिना किसी संकेत के होता है, इसलिए इसे साइलेंट किलर भी कहा जाता है। अधिक रक्तचाप के कारण रक्त का प्रवाह अधिक होता है, जिससे धमनियों में दबाव बढ़ता है। वैसे सामान्य रक्तचाप 120 से 80 होता है। जब यह इस रेंज से ऊपर हो जाता है तो इसे hypertension में लिया जा सकता है। वैसे hypertension के कई कारण हो सकते हैं, पर मुख्य कारण में ये हो सकते हैं। ज्यादातर मामलों में ये समस्या उन व्यक्तियों में अधिक होती है जो अत्यधिक तनाव लेते हैं। तनाव और चिंता यदि लंबे समय तक बनी रहे तो ब्लड फ्लो बढ़ने से यह रक्तचाप को बढ़ा सकता है। लंबे समय तक अनियमित खानपान जैसे अत्यधिक नमक, अधिक मसालेदार और तली हुई चीजें खाना, तेजी से फास्ट फूड और अन्य अनियमित भोजन शारीरिक स्वास्थ्य के लिए ज्यादा हानिकारक हो सकते हैं। अगर हम कम व्यायाम करते हैं तो भी hypertension का कारण बन सकता है। शरीर को मेंटेन रखने के लिए एक्सरसाइज जरूरी होता है। जिन व्यक्तियों को ज्यादा धूम्रपान और अल्कोहल की आदत होती है, ये भी hypertension का कारण होता है। निरंतर वजन बढ़ना भी hypertension का कारण बन सकता है। आजकल की जीवन शैली में ये आम है और इसके शरीर पे बहुत ही बुरे प्रभाव पड़ते हैं, पर आज बात करेंगे कि किडनी पे इसका क्या प्रभाव पड़ता है। गुर्दे हमारे शरीर के महत्वपूर्ण अंग होते हैं जो हमारे शरीर से विषैले पदार्थों को निकालते हैं। hypertension या उच्च रक्तचाप के दौरान गुर्दे भी प्रभावित हो सकते हैं, जिससे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। गुर्दे का मुख्य काम है शरीर के विषैले पदार्थों को निकालना। ये उरिन और अन्य अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालते हैं। गुर्दे रक्त में से अतिरिक्त पानी, नमक और अन्य विषैले पदार्थों को हटाने के लिए काम करते हैं। hypertension के दौरान गुर्दों पर अत्यधिक दबाव पड़ता है, जिससे वे संबंधित समस्याओं का शिकार हो सकते हैं, जैसे कि किडनी स्टोन्स, किडनी इन्फेक्शन या अन्य गुर्दे की बीमारियां।
इसके कारण गुर्दे की सफाई में कमी होती है, जिससे गुर्दे में इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। ज्यादा मात्रा में प्रोटीन लॉस होना भी आम है। hypertension से किडनी के खास अंग, जिन्हें ग्लोमेरुलस कहा जाता है, खराब हो सकते हैं, जो कि रक्त को छानने का काम करते हैं। इससे प्रोटीन का असमान निकास हो सकता है, जिसे नेफ्रोपैथी कहा जाता है। अगर लंबे समय तक समस्या बनी रहती है तो renalfailure जैसी शारीरिक स्वास्थ्य समस्या हो सकती है। अगर hypertension की समस्या हो तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करना जरूरी है ताकि समय रहते हुए बीमारी को ठीक किया जा सके। hypertension को नियंत्रित करने के लिए आपको कुछ कदम उठाने चाहिए, जैसे स्वस्थ आहार में कम नमक, कम मसालेदार और सेहतमंद खाद्य पदार्थों का सेवन करें। नियमित व्यायाम करें और शारीरिक सक्रियता को बढ़ाएं। धूम्रपान और अधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन न करें। योग और मेडिटेशन की प्रैक्टिस करें ताकि मानसिक स्थिरता बनाए रखें। हर साल रेगुलर चेकअप कराएं और डॉक्टर की सलाह का नियमित पालन करें। hypertension को समय रहते पहचान कर और उसका उपचार करके हम अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं और संभावित जोखिमों से बच सकते हैं। इसलिए स्वस्थ रहें, स्वस्थ जीवन जिएं। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। इसे ही और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।